उत्रपरदेश के हमीरपूर में विधानसवाउप चुनाव के लिए 23 सिप्तमबर को मतदान होगा जिसमें अब सिर्फ दो ही दिन बचे हैं आज से हमीरपूर में चुनाव प्रसार भी थम जाएगा साती प्रशासन और पुलिस ने भी निश्पक्ष तरीके से मतदान कराने के लिए कमरकसी हुई है मतदान के दिन किसी तरह की कोई कोर कसोर न रह जाए इसके लिए आज पुलिस ने टेनिंग कैम का भी आयोजन किया जिसमें पुलिस कर्मियों को मतदान के दोरान किसी तरह की परिशानी आने पर क्या करना है इसके बारे में बताया गया इस दोरान पुलिस महकमे के कई आला अधिकारी अपर पुलिस महानी देशक भी मौझूद रहे दो चीज के लिए आए था एक चुनाओ है यहाँ पर दो दिन बाद उसकी ब्रीफिंग के लिए था जानने के लिए आए था कि विवस्था कैसी है और बड़ी खुशी की बात है कि हर चीज विवस्थित है जितनी हमारी फोर्स लगनी है वो आज चुकी है उनके ड्यूटी कार्ट्स बन गए है डिप्लॉयमेंट हो गया है जो सत्रक कम्प्री सीपी अमें फानी की सभी आ गई है हर एक बूत हर एक सेंटर पे सीपी एमेफ है कोई भी ऐसा सेंटर नहीं है जो बिना सीपी एमेफ के चुनाओं में जा रहा है इसके अलावा हमारी बॉर्डर सीलिंग स्कीम बिल्कुल प्लेस पर है उसको अभी काफी डीटेल में रिव्यू किया गया है और बहुत आश्पस्त हूं कि चुनाओं बहुत अच्छा से हो जागा मद्दाताओं के लिए एज़ पुलीस अफसर हम सब चाहेंगे बहुत मद्दाता आएं सब ही आए वोट करें डिमॉक्रसी है और अगर किसी गाउं में कोई परिशानी है हम उनको जरूर ध्यान में रखे हुए हैं कि किसी में अगर किसी को निकलने से रोकने का प्रयास किय जा रहा हो या कोई भी इस तरह की बात हो उसकी सूचना दें सस्पी को स्पी हमीरकुर को विए टेक केर एंड विल एंशूर कि किसी को कोई मद्दान करने में परिशानी नहीं आने पाएं बिल्कुल इंपार्शियल फेर प्रोफेशनल टफ हम अपनी प्रोफेशनलिजम मे कहीं कोई कभी ना आजाए दिश्पक चुनाओ कराना है और बहुत शांतिपून चुनाओ कराना है जो जो चुनाओ का निर्देश रहता है उसको पूरी कंप्लाइस करते हुए और विल एंशूर एंड पीस्फुल एलिक्शन देक्स प्रोफेशनलिजम में प्रोफेशनलि लॉंचिंग और पार्टी राजघराना एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेश को परेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल